नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित NauKRi ZONE में आज आपका मैं फिर से हार्दिक अभिनंदन करता हूं। ये वाला जो वीडियो है यह आपका इंडियन रिजर्व बटालियन जो तीन दिसंबर में पूछे गए हिंदी साहित्य से रिलेटेड जो क्वेश्चंस है उसका आंसर के साथ मैं लाया हूँ। इसमें जो हिंदी साहित्य है वो आपका क्वेश्चन नंबर 61 से लेके क्वेश्चन नंबर 120 तक हिंदी का साहित्य पूछा गया है, तो उसी के बारे में आज मैं आपको इसका आंसर बताऊंगा। और जहां तक बात है आपका हिंदी व्याकरण का और आपका इंग्लिश का, उसके लिए मैं आज या कल सुबह तक मैं वीडियो अलग-अलग बनाऊंगा। इंग्लिश के लिए अलग बनाऊंगा और आपका हिंदी व्याकरण के लिए अलग बनाऊंगा। थोड़ा टाइम लग रहा है पर आप लोग घबराइए नहीं, मुझ पर विश्वास रखिए। मैं इंग्लिश वाला जो क्वेश्चन है बीस क्वेश्चन जो है उसको और व्याकरण का जो चालीस क्वेश्चन है उसको मैं ज़रूर अपलोड करूंगा आज रात नहीं तो कल सुबह तक। आप हम लोग से जुड़े रहिए और घबराइए नहीं। और यदि अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे बने हुए एक बेल बटन होगा उसको ज़रूर दबाएं। उसे दबाने से ये होगा कि मैं आज या कल जब भी वीडियो मैं पोस्ट करूंगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप उसको देख सकते हैं। और यदि मैं वीडियो जो बनाया हूँ यह आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक बटन ज़रूर दबाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि इससे पहले मैंने सामान्य अध्ययन इंडियन रिजर्व बटालियन में पूछे गए जो आपका सामान्य अध्ययन से जुड़े प्रश्न हैं उसका, झारखंड संबंधित संबंधित जितने भी प्रश्न हैं उसका, आपका मैथ्स का और आपका विज्ञान का, सारे के अलग-अलग वीडियो में बना के डाला हूँ जिसमें सारे के आंसर दिया हुआ है। और जिसके आंसर आपको मिसिंग लग रहा है वह हमारे कमेंट बॉक्स में बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं जो पोस्ट किए हैं, आप वहां से देख सकते हैं। और ये सारे वीडियो आप देखने के लिए हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में भी जा सकते हैं। और यदि आपको करंट अफेयर के बारे में यदि जानना हो तो हमारे प्लेलिस्ट में करंट अफेयर भी है डाला हुआ, और मैं आगे से करंट अफेयर में डालता रहूँगा। आप लोग हम लोग हम लोग से जुड़े रहिए। तो चलिए पढ़ते हैं पहला क्वेश्चन हिंदी साहित्य का 61 से शुरू है। आपका कान भरना मुहावरे का क्या अर्थ है? आपके ऑप्शन से चुगली करना, बेकार बैठना, काम ना करना या समय बर्बाद करना। और इसका जो राइट आंसर है वह है आपका चुगली करना, कान भरना का मतलब है। अब आगे बढ़ते हैं।
इसके बाद है आपका रमेश शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? ए रम जोड़ ईस, बी रम जोड़ ईस, सी रमा जोड़ एस और डी रमा जोड़ ईस। और इसका जो राइट आंसर है वह है आपका रमा जोड़ एस, सी। इसके बाद है आपका रामचंद्र शुक्ल के निबंध संग्रह का नाम बताइए। आपके यहाँ पर चार ऑप्शंस दिए गए हैं, तो इसका जो राइट आंसर है वह है आपका, सॉरी एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर कुछ गलती हो गया कि रमेश शब्द का जो संधि विच्छेद होगा वह आपका ऑप्शन होगा डी, रमा जोड़ ईस। इसके बाद है आपका रामचंद्र शुक्ल का जो निबंध संग्रह है वह आपका जो है राइट आंसर वह है आपका चिंतामणि बी, इसका राइट आंसर है। इसके बाद है आपका सिक्सटी फोर नंबर, समास का विलोम शब्द क्या होगा? देखिए समास का मतलब होता है दो शब्दों को यदि मिलाने से जो शब्द प्राप्त होता है उसका समास बोलते हैं। तो इसका अलग क्या होगा? इसका विलोम का मतलब उल्टा होता है, तो क्या होगा? समास का उल्टा होगा आपका विग्रह, मतलब शब्दों को अलग-अलग खंड करना। इसके बाद है झंडे का पर्यायवाची शब्द क्या है? और जो झंडे का जो पर्यायवाची शब्द है वह है आपका ए केतु। केतु का मतलब होता है आपका झंडा। इसके बाद है आपका सिक्सटी सिक्स नंबर, गेहूं और गुलाब किस विधा की रचना है? तो इसका जो राइट आंसर आप देख लीजिए, स्मरण है ऑप्शंस में, आलोचना है, कहानी है या रेखा चित्र है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है आपका ए स्मरण। गेहूं और गुलाब जो है वह आपका स्मरण विधा की रचना है। इसके बाद है आपका सिक्सटी सेवन, हिंदी भाषा की बोलियों के वर्गीकरण के आधार पर बघेली किस उपभाषा के अंतर्गत आता है? तो हिंदी भाषा की बोलियों के अनुसार आपकी जो बघेली है वो आपकी पूर्वी हिंदी उपभाषा के अंतर्गत आती है। ठीक है, अब आगे चलते हैं। हिंदी कविता की सबसे बड़ी विशेषता क्या है? ए सुंदरता, प्रसन्नता, कठोरता या सत्यता। तो जो इसका राइट आंसर है वह है आपका हिंदी भाषा के कविता की सबसे बड़ी विशेषता है सौंदर्यता।
इसके बाद है आपका सिक्सटी नाइन, डॉक्टर भोलानाथ तिवारी ने हिंदी भाषा के विकास को कितने कालखंडों में विभाजित किया है? आपके ऑप्शन है तीन, चार, छः, दो या छः। देखिए इसका आंसर मैंने काफ़ी ढूंढा और ग्रुप में भी डाला, इसका आंसर हमको मुझे कहीं नहीं मिल रहा है। यदि प्लीज़ आपको इसका आंसर पता है तो हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इस ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है आपका गिर पड़ना वाक्य में मुख्य क्रिया क्या है? आपके यहाँ पे ऑप्शन है गिर पड़ना या फिर दोनों या फिर कोई नहीं। तो जो इसका राइट आंसर है वह है आपका गिर वाक्य में मुख्य क्रिया है। इसके बाद है आपका जिस समास का पहला पद प्रधान हो तथा साथ ही अव्यय हो वह कौन सा समास कहलाता है? देखिए यहाँ ऑप्शन सही पता चल रहा है कि पहला पद अव्यय हो, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है ए, अव्ययीभाव समास। देखिए दोस्तों, मैंने ये जो वीडियो बनाया है और आपका जो आंसर बता रहा हूँ वह मैंने काफ़ी खोजबीन करके बता रहा हूँ। यदि किसी प्रकार की कोई ऑप्शन में मुझे मेरे से गलत हो जा रहा हो तो मुझे क्षमा कीजिएगा, क्योंकि कोई भी इंसान जो है वह हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं होता। मेरे से भी मुझ मेरे से भी गलती हो सकती है। ठीक है, इसके बाद है जिस शब्द से किसी कार्य के होने या करने का पता चलता है उसे क्या कहते हैं? आपके यहाँ पर ऑप्शन चार गो दिए गए हैं और इसका जो राइट आंसर है वह है आपका डी। कोई भी शब्द क्रिया जैसे है तो क्रिया में किसी कार्य के होने या करने का पता चलता है। इसके बाद है आपका सड़कों के नाम किस प्रकार की संज्ञा में आते हैं? तो भाववाचक गुणवाचक के अंदर आएगा नहीं, जातिवाचक है नहीं, इसका आंसर है आपका बी। जैसे राजमार्ग एक, राजमार्ग दो, राजमार्ग तीन, तो यह आपका हो गया व्यक्तिवाचक संज्ञा बी। इसके बाद है आपका सेवेंटी फोर नंबर, सत जोड़ आचार के जोड़ने से कौन सा शब्द बनेगा? और जो बनेगा वह है आपका सी, सदाचार। इसके बाद है आपका सोना शब्द में आर प्रत्यय लगाने लगने सोना जोड़ आर से बना शब्द क्या होगा? आपका ए बी सी डी, और इसका जो राइट आंसर है वह है आपका ए, सोनार होगा। इसके बाद है आपका संज्ञा के जिस शब्द से किसी व्यक्ति या वस्तु के स्त्री या पुरुष होने का पता चले उसे खाली स्थान कहते हैं। वचन, लिंग, मुहावरा या पर्यायवाची शब्द। और इसका राइट आंसर है आपका लिंग। देखिए कोई व्यक्ति पुरुष है या स्त्री, इसे तो सिर्फ लिंग से ही पता लगाया जा सकता है। इसके बाद है आपका अड्डा जमाना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो अड्डा जमाने मुहावरे का सही अर्थ है स्थायी रूप से रहने लगना, बी इसका राइट आंसर है। इसके बाद है आपका 78, हिंदी में किसे राष्ट्रकवि के रूप में स्मरण किया जाता है? ये सभी को भलीभांति पता है, रविन्द्रनाथ ठाकुर को, डी। इसके बाद है आपका जो शब्द मूल शब्द के आरंभ से जुड़कर उन्हें अर्थ में परिवर्तन करके एक विशेषता उत्पन्न करते हैं उसे क्या कहते हैं? तो हम लोग को सबको पता है कि कोई भी शब्द मूल रूप से जो आरंभ में जुड़ते हैं उसे हम लोग कहते हैं, क्या कहते हैं? उपसर्ग कहते हैं, ए। और प्रत्यय जो है वह बाद में शब्द में जुड़कर परिवर्तन करता है। इसके बाद है आपका अस्सी एट्टी नंबर, प्रगतिवाद की कला संबंधी उपेक्षा से कौन सा आंदोलन खड़ा हुआ? तो प्रगतिवाद की कला संबंधी उपेक्षा से जो आंदोलन खड़ा हुआ है आपका ए छायावाद। आदर शब्द का विलोम क्या है? विलोम का मतलब होता है उल्टा, तो आदर शब्द का जो उल्टा होगा वह आपका होगा सी अनादर। इसके बाद है 82, आज हिंदी भाषा जिस रूप में हमारे संविधान द्वारा राजभाषा घोषित की गई वह असल में है कौन सी भाषा है? वह है आपका ए खड़ी बोली। इसके बाद है किसी व्यक्ति विशेष के जीवन पर कोई दूसरी साहित्यिक शैली में लिखा जाता है तो उसे खाली स्थान कहते हैं, क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं आपका जीवनी। देखिए आत्मकथा तो नहीं होगा क्योंकि इसमें बोल रहा है कोई दूसरा व्यक्ति लिख रहा है किसी के बारे में, तो आत्मकथा नहीं होगा। और कहानी भी नहीं होगा आपका, यहाँ पर किसी के बारे में लिख रहा है तो स्मरण भी नहीं हो सकता, इसलिए इसका आंसर जीवनी होना चाहिए। इसके बाद है आपका जी घबराता है वाक्य में घबराना किस प्रकार की क्रिया है? तो जो घबराना इसका क्रिया है वह है आपका अकर्मक क्रिया। इसके बाद है अनुच्छेद में विषय के किसी एक खाली स्थान का वर्णन किया जाता है। तो अनुच्छेद में जो आपका पैसेज वगैरह रहता है, गंधांश जो रहता है, उसमें किसी एक ही पक्ष के बारे में आपका वर्णन किया जाता है। इसके बाद है आपका रीतिकाल कवियों को अपनी कविता किस रंग में रंगनी पड़ती थी? तो रीतिकाल कवियों में कविताओं को जो रंगनी पड़ती थी वह आपका सजीले रंग में, सजीले और श्रृंगार रूपी रंग में रंगनी पड़ती थी। इसके बाद है आपका चंदायन के रचनाकार के नाम बताइए। तो चंदायन के रचनाकार का जो नाम है वह है आपका मुल्ला दाऊद डी।
इसके बाद है आपका शिकंजे का दर्द किसकी आत्मकथा है? आपके चार ऑप्शन है, जो इसका राइट आंसर है वह है आपका सी, सुशीला टाकभौर। इन्हीं के ऊपर बनाया, इनका आत्मकथा है शिकंजे का दर्द। इसके बाद है हिंदी व्याकरण में वचन खाली स्थान का बोध करता है, कौन कौन बोध करता है? तो वह है आपका वचन बताता है, एक वचन है, दो ही वचन है या बहुवचन है, वह संख्या बताता है किसी भी शब्द का। इसके बाद है आपका जल में रहे मगर से बैर, मुहावरे का अर्थ है, यह सबको ही पता होगा, ये जहाँ रहना वहाँ के लोगों से दुश्मनी करना। इसके बाद है आपका निम्नलिखित विकल्प में से कौन सी द्विवेदी युगन प्रमुख कार्य प्रवृत्ति नहीं है? 91। तो जो आपका द्विवेदी युगन प्रमुख कार्य का प्रवृत्ति नहीं हुआ है आपका ए, काव्य में ब्रज भाषा का प्रयोग। इसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा संख्यावाचक विशेषण नहीं है? तो देखिए यहाँ तीन है, आधा है, ढाई है, लेकिन ये चकोर जो है वह आपका संख्यावाचक विशेषण नहीं है। आगामी शब्द का विलोम मतलब बोल रहा है, विलोम का मतलब होता है इसका उल्टा, विपरीत शब्द बताइए। तो आगामी का मतलब होता है आने वाला और गत का मतलब होता है आपका बीता हुआ, तो इसका आंसर होगा बी गत। नारी समस्या को दर्शन दर्शाने वाला कौन सा नाटक है? जो नारी समस्या को दर्शाने वाला नाटक है वो आपका ध्रुव स्वामिनी बी। इसके बाद है कबीरदास की भाषा थी, कबीरदास की जो भाषा थी वह थी आपका सी सुघुक्कड़ी। इसके बाद है आपका मुंह की खाना मुहावरे का अर्थ बताइए, तो इसका राइट आंसर है ए बुरी तरह हारना। इसके बाद है परम जोड़ अर्थ परमार्थ किस संधि का उदाहरण है? तो यह वृद्धि संधि का उदाहरण है। किसी भी शब्द में आके उसमें वृद्धि करना और उसका एक सार्थक शब्द बनाना। इसके बाद है आपका साहित्यिक रेखा चित्रों में रेखाएं में खाली स्थान में परिवर्तित हो जाती है, तो जो इसका आंसर है वह है आपका बी शब्दों में, शब्दों में रेखाचित्र, रेखाचित्र जो है वह परिवर्तित हो जाती है। विशेषण किसकी विशेषता बतलाता है? तो विशेषता, विशेषण जो है वह संज्ञा और सर्वनाम दोनों की विशेषता बतला है, तो इसका आंसर होगा ए। इसके बाद है अश्व शब्द में से कौन सा पर्यायवाची शब्द है? देखिए पर्यायवाची शब्द का मतलब होता है कि उसके बदले में कोई यूज, जो शब्द हम लोग यूज कर सकते हैं, जैसे भवन के जगह पर हम लोग मकान भी यूज कर सकते हैं, मतलब सेम मीनिंग वाला वर्ड। तो अश्व शब्द का जो पर्यायवाची शब्द है वह आपका अश्वबाजी, बाजी है।
ठीक है, इसके बाद है अकबर किसका गायन सुनकर खुशी से झूम उठते थे? तो जो अकबर के समकालीन थे वह थे बी मीराबाई। मीराबाई का गायन सुनने के लिए अकबर काफ़ी ज़्यादा आतुर थे और अकबर ने इनका गान सुनने के लिए आपका भेष भी बदला था। इसके बाद है पर्वत, देशों, दिनों, महीनों तथा नक्षत्रों के नाम हमेशा ए स्त्रीलिंग ही होते हैं। जैसे पृथ्वी एक नक्षत्र है तो वह स्त्रीलिंग है, ठीक है। इसके बाद पाणिनि के समय खालिस्तान बोलचाल की भाषा थी। पाणिनि जो थे वो अष्टाध्यायी के रचयिता थे और उस समय बोलचाल की भाषा संस्कृत थी। इसके बाद भाववाचक संज्ञा बताइए, जब खाली स्थान में प्रयोग की जाती है तब जातिवाचक संज्ञा बन जाती है। तो इसका आंसर है आपका, आपका होना चाहिए यहाँ पर एक वचन। रीजन ये है कि आपका जो भाववाचक संज्ञाएं जो है वह आपका एक वचन में ही रहती है, वह आपका कभी भी बहुवचन नहीं बनती है। तो बहुवचन नहीं बनती है तो सत्य वचन का कोई मतलब नहीं रहता, बहुवचन होगा नहीं, द्विवचन नहीं होगा, तो इसका आंसर होगा एक वचन। इसके बाद है आपका भारत में अंग्रेजी के स्केच के समान कौन सी विद्या है? तो इसका जो राइट आंसर है वह आपका स्मरण, किसी के बारे में लिखना, किसी को याद करके लिखना। सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? सर्वनाम के जो भेद होते हैं वह आपका सी छः भेद होते हैं। जगन्नाथपुरी किस प्रकार की संज्ञा है? गुणवाचक नहीं है, आपका जातिवाचक नहीं है, आपका भाववाचक नहीं है, व्यक्तिवाचक संज्ञा है। सर्वनाम का प्रयोग किसके स्थान पर किया जाता है? तो संज्ञा के बदले में जो शब्द यूज करते हैं उसे सर्वनाम कहा, कहा जाता है। तो इसका आंसर है आपका ए संज्ञा। संबंधवाचक सर्वनाम का उदाहरण बताइए। तो आपका संबंधवाचक सर्वनाम का जो उदाहरण है वह है आपका सी जो। इनमें से कौन सा बहुवचन है? इसमें आपका चार वाक्य दिया गया है, ना न मन तेल होगा न राधा नाचेगी, उसका बहुत सा धन बर्बाद हुआ, उसके पास बहुत सोना है, यहाँ बहुत तरह के लोहे मिलते हैं। इसका जो राइट आंसर है वह है आपका डी, यहाँ बहुत तरह के लोहे मिलते हैं। प्रयोगवादी कविता में किसकी अभिव्यक्ति की जाती है? आपके ऑप्शन है ए नाटकीयता, यथार्थता, जातिवाद और ए सामंतवाद। और इसका भी आंसर मुझे ढूंढने से भी कहीं पर नहीं मिला। यदि आपको आंसर पता है तो प्लीज़ इसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।
इसके बाद है परस्पर संबंधित शब्दों के मेल की प्रक्रिया को खाली स्थान कहते हैं। तो आपके यहाँ पर ऑप्शंस है संधि, उपसर्ग, समास या प्रत्यय, और इसका जो राइट आंसर है वह है आपका ए, संधि। गाना बजाना कौन सा समास है? देखिए गाना और बजाना यह जो समास है यह आपका द्वंद्व समास है, सी। बे बेधुली शब्द में उपसर्ग क्या है? देखिए अभी मैंने कुछ देर पहले बताया कि उपसर्ग का मतलब होता है कोई शब्द के पहले आकर उस शब्द को विशेषता बतलाना, और प्रत्यय का मतलब होता है बाद में जुड़कर विशेषता बतलाना, मतलब उसको मॉडिफाई करना। तो बेघुली में आपका जो उपसर्ग है यानी पहले होगा, तो इसका आंसर है बी, बे। और इसके बाद आपका है अनुच्छेद का विषय ना तो ज़्यादा व्यापक होना चाहिए और ना ही ज़्यादा कठिन होना चाहिए, सी। इसके बाद है आपका निम्नलिखित विकल्प में से स उपसर्ग से बना शब्द कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है आपका ए, सवाक, इसका राइट आंसर है। इसके बाद है आपका ठकुर सुहाती करना। ठकुर सुहाती करना मुहावरा का अर्थ क्या होगा? ठकुर सुहाती करना मुहावरा का जो अर्थ है वह है आपका चापलूसी करना, सी। देखिए इसके बाद अठारह एक सौ अठारह से लेके एक सौ बीस तक आपका जो है ये है आपका अनुच्छेद है, उससे आपको इस पैसेज को पढ़ना है और फिर आपको इसका आंसर देना है। तो मैं इसका आंसर बता रहा हूँ क्या है कि अग्रदास के गुरु कौन थे? जो अग्रदास के जो गुरु थे वह है आपका ए रामानंद। इसके बाद है आपका कृष्णदास ने कहाँ अपना आश्रय स्थापित किया था? तो वो इसका आंसर है सी गलता, आपका ये जयपुर के निकट है। इसके बाद है अग्रदास ने राम भक्ति काव्य में किस संप्रदाय का प्रवर्तन किया है? तो जो इसका राइट आंसर है वह है आपका रसिक। अग्रदास ने राम भक्ति काव्य में रसिक संप्रदाय का परिवर्तन किया है। तो ये आपका हिंदी साहित्य का वीडियो था। इसके बाद मैं आपका हिंदी व्याकरण से संबंधित पूछे गए जो 40 प्रश्न हैं उसका वीडियो बनाऊंगा, आप वीडियो का इंतज़ार कीजिए। फिर उसके बाद आपका इंग्लिश का जो भी है आपका 20 क्वेश्चन पैसेज के साथ उसका भी आंसर मैं अपलोड करूंगा। आप लोग धैर्य बना के रखें, घबराइए नहीं और अपनी तैयारी में लगे रहें। और मैं वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन पाने के लिए सब्सक्राइब बटन के साथ साथ आप हमारे चैनल का बेल बटन को ज़रूर दबाएं, ताकि मैं जब भी अपलोड करूं वीडियो नया आपको नोटिफिकेशन मिलता जाए। और फिर जब ये सारी answer key मैं अपलोड कर लूँगा उसके बाद मैं आपका झारखंड जीके और भी करंट अफेयर्स वगैरह मैं आपको बताता रहूँगा। आप हमसे जुड़े रहिए। हमारा चैनल देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.